आज है 12 नवंबर 2022 और 12 नवंबर 2022 से करेंट फैस के जितने भी इंपोर्टेंट कुश्चिन मन सकते हैं सारे में इस वीडियों मैं आपको बताऊंगा तो आप पूरा वीडियो वह ध्यान से देखिए लास्टम मैं आपसे कुश्चिन भी पूछूंगा उसका आंसर आपको कम राश्टी सिक्षा दिवस मनाया गया तो इस कुश्चिन का बे आपसें सही है आपको पता है स्वतंत्र भारत के पहले सिक्षा मंतरी थे मौलाना अबुल कलाम आजात और इनी की जैनती होती है ग्याए नवववर को इसलिए हर साल ग्याए नवववर को राश्टी शिक्षा दिवस मनाया जाता है अजह अभी एक नवववर को भिश साकाहरी दिवस मनाया cola था साथ भारती राज्यों का और दो केंसासित प्रदेशों का इस्तापना दिपस भी एक नवंबर को मनाए गया यह साथ भारती राज्य कौन से हैं केरल करनाटक आंध्र प्रदेश पंजाब हर्याना मध्य प्रदेश और शत्रीशगण और दो केंसासित प्रदेश हैं पांच नवम्मर को बेश्टी कैंसर जागरुकता दिवस मनाए गया आठ नवम्मर को बेश्टी कानूनी सेवा दिवस मनाए गया दस नवम्मर को सांती और बेकास के लिए बेश्टी बिज्ञान दिवस मनाए गया तो नवम्मर में अब तक इतने इंपोर्टेंट यह आपको याद रखने हैं अच्छा आज किस वीडियो का हम टार्गेट रखते हैं चाली से लाहिक का तो अगर यह वीडियो आपको सबसे पहले अपने लेक टार्गेट पिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टार्गेट को अचेव करने में लगा दो आपकी लाइफ ऑटमेटिक लिए अच्छी हो जाएगी ने क्यूशन है हाली में भारती सेना ने केस राजी में वालोंग मेले का आयजन किया तो भार और अचर्द्यीस की चीपनिश्टर कौन है पेमा खंडू और अचर्द्थ की गवर्नर कौन हैं ब्रिगेडियर बीडी मिस्रा अभी पूर्वोत्र का पहला एक्वापार्क अचर्द्थ में इस्तापित किया जाएगा अचर्द्थ में कुंड लोहित नदी भर भगवान प this Topa रहा था हिस्ट नніकिलात हाली में पिन्स टे के कृसी मंत्रियों की दूसरी बैटकी मेजवानी किस ने की है तो अभी अपने देश भारत ने न्यू डैलिम में बिम्स्टे के क्रस offenders की की दूसरी बैटकी मेजवानी कि दूसकुसिंच का बे objects ना बिम्स्टेक इसकी फुर्पों क्या है बे और बेंगल इनिसियेटिफ पर मल्टि सेक्टोरल टेक्निकल एंड एकॉनमिक कोपरेशन इसकी स्ताफना कब हुई में इसका हेड़ोकोटर कहां पर है धाकी में अच्छा यह बिम्स्टेक है क्या बंगाल की खाड़ी के आ स्पास के साथ पर सम्मूह है बिम्स्टेक अब शात देश कौन से मुवड़ेस भूर्ट इंडिया नेपाल स्रिलंका र्फाइ भ्यांच मू म्यांअ is इसह विश्वों का समू है बिंस्टेक नएक शुशन है हाली में नबे टेकनलोजी ने किसे अपना ब्राइंड मेजड़ बनाया है तो नबे टेकनलोजी यह क्या करती है यह परसनल लॉन बेकल लॉन इस तरह के लॉन प्रवाइड करती है इसने अभी अभी स्केचस इंडिया ने किरती सेनन को अपना ब्राइंड मेजड़ बनाया है प्रमुक एडिटेक कंपनी बाइजू ने लियोनल मैसी को एजूकेशन फॉर आल पहल का ग्लोबल अमेजड़ न्यूक किया फेफा 2022 में रडबिल सिंग को भारत का अमेजड़ बनाया गया पिंटोला यह एक पीनटोडर की कंपनी है इसने सूर्ख कुमार यादव को अपना ब्राइंड मेजड़ बनाया है फायर वोल्ट ने बिजय देवर कॉंड़ा को अपना ब्राइंड मेजड़ न्यूक किया है नैशी शिन हाली में इंडिया एग्रे बिजनिस बेस्ट स्टे सित अब अरइना ने जीता दूस कुस्ष्ण का अब ऑ्प्सूंज अब बरेंड़ आमेनगी केपिटल क्या है चंटीगड हरेना के चीपनिस्टर कौन है मनोहर लाल खट्टर हरेंग की गोवर्ंः कोन हैं बंडारु तत्त कर अब हर्याना सरकार ने चरह सुरू किया उपकि बबंब्हार सरकार ने यह कुट्टस का पंजिक्प ननिवार सेँचरी है समझ मोज़ने कुट्हें ज्यां तर्व सिरिय सट राज कोुषित किया मा सिंतना पीना क्रूंष तव्यूक पार्ड़ी है सिच्परति अन्यक्पन 玩法 एक्पन ठोला सब्सक्रएं까요 हाली में हिमाचल प्रदेश में दुनिया का सबसे उचा मद्दान केंद्र कौन सा बना है, तो हिमाचल प्रदेश का टसी गंग दुनिया का सबसे उचा मद्दान केंद्र बना है, तो इस question का बे options है यह हिमाचल प्रदेश के लाहूल स्पीटी जिले में है और यह पहली बार मद्दान के इंद बना है इसकी उचाई कितनी है 15256 फेट कितना 15256 फेट अब यह हिमाचल प्रदेश में है तो हिमाचल प्रदेश में elections related एक important question में आपको होता है था स्वतंत्र भारत के सबसे aged मतदा था श्याम शरण नेगी ने अभी हिमाचल प्रदेश में बद्दान किया और उसके अगले दिन उनका निदन हो गया 106 बरस की उमर में स्याम सरण नेगी का निदन हुआ ने question है हाले में किस ने middle east green initiative के लिए 2.5 अरब डॉलर की पतिवद्दता जताई है तो साओधी अरब ने अभी middle east green initiative के लिए 2.5 अरब डॉलर की पतिवद्दता जताई तो साओधी अरब तो यह है मैप में साओधी अरब साओधी अरब की केपिटल क्या है रियाड साओधी अरब की करंसी क्या है साओधी रियाल और साओधी अरब के प्रजेंट टाइम पे किंग कौन है महम्मद पिन सल्मान नए कुश्चिन है हाली में IMF के इस देश को आरतिक संकट से निपटने के लिए 4.5 बिलियन डॉलर का रेड प्रदान करेगा तो अभी IMF यानि की international monetary fund बांगलादेश को आरतिक संकट से निपटने के लिए 4.5 बिलियन डॉलर का रेड प्रदान करेगा तो इस क Qarency कया है टका पंगलाडेस की प्रजैन टेरन प्रमाश्ट कोई है सेOYक खसीना और प्रजैन टेकशन कौन है अबडुला हामिद अबी बंगलादेस में बैसिक्षर्युवाज जलबाईו सिकर सम्हेलन शुरू हो बंगलादेस के क्रिकेटर रूबल हुसेन ने टेस्ट क्रिकेट से सन्यास की गोश्णा की बंडे में आठ जार रन उनाने वाले पहले बंगलादेसी बल्लेवाज बने हैं तमेम एकवाल अच्छा वसीफा नाजरीन ये केट्टू फत्य करने वाली बंगलादेस की पहली माईला बनी है और बंगलादेस के खिलाडी हैं तमेम एकवाल इन्होंने अभी टे-ट्वंटी इंटरनेशनल क्रिकेट से सन्यास की गोश्णा की है ने क्यूशन है हाले में इंडिया स्टून मार्ट इंटरनेशनल एकविशन के ग्यारे में संस्क्रट की मेजबानी कौन करेगा तो अभी जैपुर इंडिया स्टून मार्ट इंटरनेशनल एकविशन के ग्यारे में संस्क्रट की मेजबानी करेगा तो इस question का A option सही है ने question है हाली में ASIC मात्र तुलाव के लिए online portal किस ने launch किया है तो हमारे केंद्री मंत्री है भुपेंद्र यादव इन्होंने ASIC ASIC की हुपलपम क्या है Employees State Insurance Corporation ASIC मात्र तुलाव के लिए online portal launch किया तो इस question का B option सही है ने question है हाली में किस राज सरकार ने 10 नवमर को बाजरा दिवस की रूप में मनाया है तो अभी उडिसा ने 10 नवमर को बाजरा दिवस की रूप में मनाया है तो इस question का C option सही है उडिसा के जन जाती छेतर में बाजरा एक प्रमुक फसल है इसलिए उडिशा में ये बाजरा दिवस मनाया जाता है 10-9 मर्क। अब उडिशा तो ये है मैप में उडिशा उडिशा की केपिटल क्या है? भुबने सर उडिशा की चीप मिर्स्टर कॉन है? नबीन पटनायक और उडिशा की गवर्नर कॉन है? गनी शीलाद अच्छा उडिशा में है विलर दीप और विलर दीप का नाम बदल के एपी जी अब्दुल कलाम दीप किया गया है उडिशा दिवस या उतकल दिवस कमनाय जाता है एक अपरेल को अबी बाजी राउत राश्टी फोटवर्टूरामेंट का उद्गाठन उडिशा में हुआ उडिशा सरकार ने बच्चों के अनुकूल पुलिस थानों की गोश्ण की है आपदाओं से निपटने के लिए उडिशा आपदा प्रबंदन युद्धा तयार करेगा उडिशा के मुख्यमत्री ने किसानों के लिए पहला क्रस्टी क्रेडिट पोटल सफल लॉंच किया उडिशा सरकार ने सम्मिदा भरती को समफ्त किया है अच्छा अश्विनी वैश्णव ने भुबनेस्वर में बारत के पहले एलिमिनियूम फ्रेट रेग का उदगाटम किया उडिशा में शुनाबेडा वाईला संचुरी है कुठागड वाईला संचुरी है नलवन वाईला संचुरी है वाईशी पल्ली वाईला सेंचुरी है देवरीगट वाईला सेंचुरी है गहिर मठ वाईला सेंचुरी है उडिशा में चिलका लेख है ये भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की लेख है उडिशा में रसेकुलिया बीच है गोल्डन बीच है अच्छा यूनेसको ने उडिश टेंपल है खुडार टेंपल है और जगरना टेंपल है नाइक फिशन है किस बैंक ने MSME के लिए मर्चेंट वन अकाउंट लॉंच किया है तो अभी कूट्टेक महिंद्रा बैंक MSME यानि की माइक्रो स्मॉल एंड मेडियम इंटरप्राइजिस के लिए मर्चेंट वन अकाउंट लाउंच किया तो इसको शिन का बे आप्शन सही है अब कोटक महेंद्रा बेंक इसकी स्तापना का हुई 1985 में इसका हेड़कॉर्टर कहां पर है मुंबई में और इसके प्रजेंट टेम पर सीईयो कौन है उद्धे कोटक ने क्यूशन है हाली में अरुणा मिलर किस अमेरिकी राजी के उपराज जपाल का पद समालने वाली पहली भारती अमेरिकी बनी है तो अरुणा मिलर ये अमेरिका के मेरिलेंड में उपराज जपाल का पद समालने वाली पहली भारती अमेरिकी बनी है तो इसको शिन का से ओप्सन सही है आप इमेज में देखिए ये हैं अरणा मेलर ने क्यूशन है हाली में पहली बार भारत और आसियन के किन मंत्रियों के बीच सम्मेलन आयोजित किया जा रहा है तो अभी पहली बार भारत और आसियन के रक्षा मंत्रियों के बीच दोजर टेश की सुरुवात में सम्मेलन आयोजित क दाएगा तो इसकुषिन का ए ओप्सन सही है नेक्षिन है हाली में किस टेनिस की लाड़ी ने 2022 पुरुस एकल पैरेस मास्टर्स किताब जीता है तो अभी एक टेनिस प्लेयर है होलगर रूने इन्होंने बेस्चु के नमर बन नोबाग जोकोविच को हरा कर 2022 पुरुस एकल प से ओप्सन सही है अब होलगर रूने ने जीता तो इमेज में देख लिजी यह हैं होलगर रूने अब लास्ट वीडियो के कुषिन का अंसर लास्ट वीडियो मैं आप से कुषिन पूचा था कि हाली में 9 नवंबर को केस राजी का इस्तापना दिवस मनाए गया है तो अभी उत्तरा खंड का इस्तापना दिवस 9 नवंबर को मनाए गया यानि किस कुषिन का से ओप्सन सही था और लगबग सभी इस्ट वेडिनेस कांसर सही दिया मुष्ट लिश्ट वेडिनेस के आरेम डिटेल में लिखा मैं आपको एक बार पिर बोलूँगा कुषिन के बारे में आपको जितना जाता से जाता पता हो आप लिखा करो क्योंकि जो चीज़ें आप लिख देते हो पिर उन्हें आप कभी नहीं बूलते हैं अब आपके लिए आज का कुषिन आपके लिए आज का कुषिन है 2023 खेलो इंडिया युनिवस्टे गेम्स की मेजवानी कौन करेगा चार ओप्सन दिये गए हैं इन मेंसे आपको अपना आंसर बताना है आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लेज कमेंट बॉक्स में जरू बताना और अगर अबे तक भी आपने वारे इस चैनल को सब्सक्राब नहीं किया है तो इससे आप सब्सक्राब जरू कर लेजिए आपको इस चैनल से निश्चित्थी मदद मिलेगी जब आपसे सब्सक्रा सब्सक्राब कर दो लंध कि वें जरू कर ले लेजिए कर दिले हैं.